हेलो दोस्तों, क्या हालचाल आप सभी के? उम्मीद करता हूँ अच्छे से तैयारी चल रही होगी स्किल की और आप कर रहे होगे जनरल मैटर्स वगैरह सब कुछ अच्छे से खींच के कर रखा है सभी ने। सो, आज जिसके लिए मैंने वीडियो बनाई है वो एक मतलब मेरे पास भी कमेंट आए हैं, बहुत बच्चों के कमेंट्स भी आए हैं, Instagram पे भी मैसेजेस आए हैं और मेरी कुछ मेरे दोस्तों से बात हुई है, उनकी भी प्रॉब्लम है। और मैंने यूट्यूब पे भी देखी कि कुछ टीचर्स ने इसके ऊपर वीडियो भी डाली है, बट उन्होंने, मैं नाम नहीं ले रहा, बट उन्होंने एक्सप्लेन नहीं किया। मैं चलो बात को घुमाए बिना सबसे पहले बताता हूँ दिक्कत क्या है। स्ट्रेस, स्ट्रेस वर्ड है स्ट्रेस, जो कि बहुत ज़्यादा स्टेनो वाले बच्चों जो स्किल टेस्ट देने जा रहे हैं दस तारीख को, उनके अंदर जो वायरल हो रहा है ना, जो वर्ड एक मेन, वो स्ट्रेस। और वो जो कन्फ्यूज़न हो रहा है, जिस कन्फ्यूज़न की वजह से बच्चे गलतियां करते हुए जा रहे हैं। प्रॉब्लम बताता हूँ मेन क्या हो रही है, जो कंक्लूजन है सभी बच्चों के जो मैंने कमेंट्स वगैरह देखे हैं, तो उनका क्या कहना है कि उनको बहुत ज़्यादा एक तो एग्ज़ाम की हो रही है स्ट्रेस, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं वो एग्ज़ाम की। और वो किस वजह से ले रहे हैं, तो पहले एग्ज़ाम आ गया था भाई, जो स्किल टेस्ट हम लोग दे के आए ना पहले, वहाँ पे इतना अनएक्सपेक्टेड matter आया, उसकी वजह से बच्चे घबराए से हुए हैं कि भाई जिन बच्चों की अच्छे से तैयारी है ना, जो खुद में कॉन्फिडेंट थे बहुत ज़्यादा पहले स्किल को लेके कि वो लोग कर लेंगे, कोई इशू नहीं होगा, भाई घर पे भी प्रैक्टिस की है सभी ने तो कभी कोई इशू नहीं आता था, अब कोई बीस मिस्टेक्स में कर रहा था, सभी अच्छे से कर रहे थे। बट जैसे ही लास्ट जब हम पंद्रह तारीख को स्किल दे के आए और जिस हिसाब का matter आया, तो उस चीज़ ने सभी के माइंड पे क्या अफेक्ट डाला कि बच्चे अब घबराए हुए हैं बहुत ज़्यादा, ऐसे ढूंढ ढूंढ के हार्ड मैटर्स कभी यूट्यूब पे कभी कहीं से, भाई हार्ड से हार्ड matter करने की ट्राई कर रहे हैं, कहीं ना कहीं वो भी सही है। और सबसे दिक्कत क्या आ रही है कि बच्चे ले रहे हैं टेंशन बहुत ज़्यादा, और उस टेंशन की वजह से तीन या चार बहुत बड़े ब्लंडर हो रहे हैं उनके साथ। स्टार्टिंग से बताता हूँ, जैसे ही Dictation लिखने बैठते हैं, माइंड में इतना ज़्यादा प्रेशर हो जाता है गंदा कि पहले तो ये सोच के बैठते हैं हार्ड होएगा, हार्ड होएगा, बहुत ज़्यादा हार्ड होगा, नया matter होगा, न्यू वर्ड्स होएंगे इसमें बहुत ज़्यादा। और फिर क्या करेंगे, इस वजह से वो उनसे इसी टेंशन में फिर वर्ड मिस होते हैं बहुत ज़्यादा। और वर्ड मिस हो जाओ, देखो जो वर्ड हमें नहीं आता उसका हम कुछ भी नहीं कर सकते भाई, जो वर्ड आपको नहीं आता आप उसका क्या कर लोगे, कुछ भी नहीं कर सकते। उसे छोड़ने के अलावा आपके पास कोई भी रास्ता नहीं है, उसे आपको छोड़ना ही पड़ेगा। अगर आपका वर्ड छूटता है, आपको जो नहीं आ रहा, आप सेफ हो। बट स्ट्रेस की वजह से क्या हो रहा है, मान लो कोई भी हार्ड वर्ड आ रहा है, बहुत ही बहुत ही घटिया सा हार्ड वर्ड आ रहा है, कुछ भी आप इमेजिन कर लो भाई, सभी के लिए हार्ड वर्ड की लिस्ट अलग है, ठीक है, किसी को क्या वर्ड हार्ड लगेगा, किसी को क्या लगेगा, वोकेबलरी है सभी की जो बनाने आते हैं सभी को।
भाई अगर आप अकेला वो वर्ड छोड़ रहे हो ठीक है, बट टेंशन लेने की वजह से क्या दिक्कत आ रही है, उस वर्ड के अड़ोसी पड़ोसी एक दो और वर्ड भी जा रहे हैं। और क्या दिक्कत आ रही है, सिंपल सिंपल वर्ड्स की आउटलाइन बिगाड़ के, और जब हम उसे टाइप करने बैठ रहे हैं अपने कंप्यूटर पे तो क्या कर रहे हैं, घटिया घटिया से वर्ड, छुटकू छुटकू वर्ड, इज एम आर छोड़ दिया, कोई टू छोड़ दिया, कोई क्या छोड़ दिया। भाई हम अपनी नोट पैड में तो उसको नोट कर रहे हैं, जब हम टाइप करते हैं तो टाइप करने के टाइम पे उसको मिस कर जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम ले रहे हैं लोड बहुत ज़्यादा, और ये बहुत इशू आ रहा है भाई। जिस बच्चे की अगर वो अच्छे मन से आराम से रिलैक्स होके Dictation करेगा, आप इससे ना रिलेट करोगे, ध्यान से सुनना, कि अगर वो बच्चा अपना हंड्रेड परसेंट दे के एक शांत मन से वो Dictation करेगा ना, तो अगर उसकी गलतियां आनी होएंगी थर्टी फोर्टी, और वही बच्चा आज के दिन अगर Dictation कर रहा है, सेम बच्चा आज के दिन अगर Dictation कर रहा है, तो वो गलतियों में सत्तर अस्सी सौ तक चले जा रहे हैं। और आप एक बार अपना देखना Dictation, आपने भी नोट किया होगा कि बीस तीस चालीस ऐसी गलतियां एक्स्ट्रा करे जा रहे हैं कि जो होनी नहीं चाहिए, जो चीज़ें आपको आ रही हैं। ये ऐसा क्यों हो रहा है भाई? ये देखो होना था भाई, जिस हिसाब का आप एग्ज़ाम दे के आए हो, एग्ज़ाम प्रेशर बना था, तो ये स्ट्रेस होना एक नेचुरल बात है भाई, स्ट्रेस होता है, ठीक है। बट आप दो चीज़ें माइंड में रखो। देखो मेरी तरफ से जो मैं सॉल्यूशन दूंगा उस पर आप अपना दिमाग लगाना, काम करके देखना, कहीं ना कहीं आपके लिए हेल्पफुल ये चीज़ हो सकती है। दो चीज़ें हो सकती हैं भाई, एक कोई प्रॉब्लम हो जो आपके हाथ में हो, एक कोई प्रॉब्लम हो जो आपके हाथ में हो ही नहीं कि आप उसका टेंशन लेके भी कुछ नहीं कर सकते। आपके हाथ में क्या नहीं है? हार्ड वर्ड लिखना आपके हाथ में नहीं है, नहीं है, नहीं है। आप कितनी भी कोशिश कर लो, आप वर्ड की प्रैक्टिस करो, वर्ड्स सारी प्रैक्टिस करो, बट हार्ड वर्ड्स जो हैं वो आपके हाथ में नहीं है हार्ड वर्ड को लिखना। सो ये टेंशन दिमाग से निकाल दो प्लीज़ कि हार्ड वर्ड आएंगे उनका क्या करना है, उनको छोड़ना है तो छोड़ना है, आप कुछ नहीं कर सकते। सो उसके बारे में सोच के जो बाकी छुटकू छुटकू वर्ड हैं उनको ख़राब मत करो। और ऐसी कोई Dictation नहीं आने वाली है कि हर कोई फेल हो जाएगा। जिस बच्चे ने तैयारी की है ना इतने दिन से, जो जिसने मेहनत की, अपना हंड्रेड परसेंट दिया है ना, दिल पे हाथ रख के पूछो कि हाँ क्या किया है इतने दिन। अगर दिल से आवाज़ आ रही है ना कि हाँ की है मेहनत, कुछ नहीं होगा, सब अच्छा होगा, ठीक है। ये नहीं है कि वहाँ पे कोई ऐसा इस बार माहौल अच्छा होगा पहले से, ठीक है। और ऊपर से आप लोगों ने प्रैक्टिस भी कर ली है, General Matter की भी बहुत प्रैक्टिस की है, अब दूसरी टाइप की जो प्रॉब्लम्स है ना भाई, जिनके ऊपर अपना कोई बस ही नहीं है कि उसके बारे में हम कुछ कर ही नहीं सकते, अगर आप उन चीज़ों की भी टेंशन लोगे ना, दिक्कत वहाँ आती है। जैसे कि Dictation, जैसे मान लो मैं Dictation करने बैठा हूँ, स्पीकर में Dictation स्टार्ट होएगी, स्टार्ट होने से पहले ही दिमाग में दौड़ाने लग जाएंगे, हार्ड आएगा matter, हार्ड आएगा, मैं हार्ड वर्ड का क्या करूँगा, मैं कैसे छोड़ूंगा, भाई गंदे वर्ड आ गए उनका मैं क्या करूँगा, मैं उसका इंग्लिश बना दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, और ऐसे सोच सोच के मेरे को स्पीड में पीछे नहीं रहना है। अगर Dictation लिखते टाइम माइंड में कुछ भी चल रहा है ना, वो नुकसान करेगा। Dictation करते टाइम माइंड को खाली रखना है, बिल्कुल खाली। आपको भी पता है खाली दिमाग होता है ना, बिल्कुल खाली होगा, हाथ चलेगा अपने आप। वहाँ पे टेंशन मत लो, मत लो, मत लो, उसका आप कुछ नहीं कर सकते। वहाँ टेंशन लोगे अपना नुकसान करवा लोगे। रिलैक्स होके, बहुत ज़्यादा रिलैक्स होके करो, इतने हार्ड वर्ड नहीं आएंगे। General matter मैं इतनी बार कहता हूँ, मेरे पास भेज के तो देखो ना General Matter, आप खुद देखो इतने क्या ही वर्ड हैं यार। आप लोगों ने जो प्रैक्टिस किया है ना वही वर्ड हैं सारे के सारे। दस वर्ड से पंद्रह वर्ड से एक्स्ट्रा किसी Dictation में गंदे वर्ड नहीं है। गलतियां अगर बच्चों की हो रही है ना, वो सिर्फ और सिर्फ इस वजह से हो रही है कि वो ले रहे हैं टेंशन बहुत ज़्यादा, इसी वजह से सारी की सारी गड़बड़ हो रही है। सो आपको ना स्ट्रेस नहीं लेनी है, बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेनी है, खासकर उन चीज़ों की स्ट्रेस नहीं लेनी है कि जो आपके हाथ में नहीं है। जो चीज़ें आपके हाथ में जो चीज़ें हैं ना, आप उनकी टेंशन लो। क्या आपके हाथ में? फ़िलहाल प्रैक्टिस करना, डेली रीडिंग करना, कॉमन वर्ड्स की प्रैक्टिस करना, टाइपिंग पे जोर देना। दूसरी बात, वर्ड मिस नहीं करना, वर्ड मिस नहीं करना है। और ये कब होगा? शांति, शांति से करो, शांति से, बिल्कुल अच्छे से करोगे ना, शांत रह के बिल्कुल आपके वर्ड मिस नहीं होएंगे और आप अच्छे से उसको कर पाओगे मैनेज, ठीक है। अगली जो इश्यू जो क्या है भाई, मैं इस वीडियो में ट्राई कर रहा हूँ जो मेन मेन जो स्ट्रेस वाला जो इश्यू है ना, मेन जो भड़क लेके बच्चे अपना ख़राब कर रहे हैं, वो उसके बारे में अपना डिस्कस हो। General Matter की बहुत ज़्यादा टेंशन ले रहे हैं बच्चे, भाई केसी से नहीं आ रहा कुछ भी। भाई अभी देखो जनरल की अगर तैयारी कर रहे हो, केसी से आ भी जाएगा तो भी आप उसे देख लोगे, प्रोग्रेसिव से आएगा देख लोगे। दिक्कत सिर्फ एक ही चीज़ की है बच्चों को कि बिल्कुल ही यहाँ पे कुछ अटपटा मुंह उठा के कोई भी मतलब कहीं का कहीं जैसे आ गया था पहले वैसा टॉपिक ना आ जाए। इस बात की मैं गारंटी देता हूँ ऐसा टॉपिक नहीं आएगा, नहीं आएगा, नहीं आएगा। Ssc ने एक बार वो कर दिया ना रिजेक्ट और वो इशू उनके कानों तक पहुंचा है कि हार्ड, देखो बिल्कुल इजी पेपर तो नहीं आएगा जहां तक मेरे को लगता है।
बट ऐसा टॉपिक भी नहीं आएगा कि आपके एकदम बिल्कुल उड़ ही जाओ, ऐसा कुछ नहीं आने वाला है। भाई ऐसा आएगा तो फिर पास कौन होएगा? नहीं देंगे ऐसा मैटर, वो बिल्कुल नहीं आएगा। मैटर आपका आ सकता है हल्का फुल्का हार्ड आएगा, आपको देखने में हार्ड लग सकता है, ठीक है, बट असल में वो हार्ड नहीं होगा। उसको जो जीत के निकलेगा ना वो कौन होगा पता है? जो माइंड से शांत रहेगा ना और कॉमन वर्ड को ठीक अच्छे से इसके ऊपर बना के जाएगा, बनाएगा इस पे। भाई प्रैक्टिस की है ना, खुद के ऊपर भरोसा क्यों नहीं रखते हो? भरोसा रखो ना खुद के ऊपर अगर प्रैक्टिस की है तो। भाई एक वर्ड आ रहा है also, only, to the, matter, problem, कुछ यार इन वर्डों में अगर गलतियां करोगे, जो चीज़ें आपको आ रही हैं उसको बनाओ ना अच्छे से, ऐसे कंसंट्रेट रहो बिल्कुल। भाई हार्ड आ रहा है उसको छोड़ के चलो। पहले कर लेते थे बच्चे ये, अभी उनसे नहीं हो रहा है स्ट्रेस की वजह से। छोड़ दो, मेडिटेशन करो डेली, ये चीज़ें छोड़ दो, बहुत बड़ा नुकसान करवा लोगे खुद का। अभी भी अगर कंसंट्रेट करके ये इस चीज़ पे फोकस नहीं करोगे, एग्ज़ाम के दिन नुकसान करवा लोगे। और सबसे पहली बात, कॉन्फिडेंस लेके आओ खुद में, कॉन्फिडेंस लेके आओ कि मेहनत करी है और अगर मैटर आएगा ना मैं उसे करके आऊँगा। भाई ये कॉन्फिडेंस रखो कि भाई आपने मेहनत की है तो आप पास नहीं होगे तो और कौन होएगा। स्टेनो में ना बच्चे होते हैं उन्नीस बीस, किसी को थोड़ी सी ज़्यादा आती है, किसी को थोड़ी सी कम आती है, जिनके सिलेक्शन होते हैं उनकी बता रहा हूँ मैं। कोई यहाँ पे बिल्कुल तीस मार खा भी नहीं होता, ठीक है, सभी के साथ ही सबकी अपनी वोकैब होती है, सो आप कर लोगे, रिलैक्स रहो। अगला क्या इशू आ रहा है, General Matter वाला मैंने बता दिया, इतना इशू मत लो, इतना गंदा वाला टॉपिक नहीं आने वाला है। आप General Matter की प्रैक्टिस करते रहो, डेली टाइपिंग करते रहो, कॉमन वर्ड के ऊपर फोकस रखो बढ़िया से, ठीक है। और स्पीड, एक्स्ट्रा स्पीड में लिखो डेली। मैंने पिछली बार भी बोला है मेरी पिछली वीडियोज़ में, असली जो प्रॉब्लम आई थी ना बच्चों को लास्ट टाइम भी, वो मैटर इतना हार्ड नहीं था, था हार्ड बट इतना नहीं था, उसको मैनेज कर लेते बच्चे जिनकी तैयारी है, बट उसके साथ ही स्पीड हाई थी, उस वजह से हाथ रुक ही नहीं रहा है, रुक ही नहीं रहा, एक हार्ड वर्ड आ रहा है, अगला आ रहा है, वैसे मतलब दिमाग ख़राब हो गया था। तो अपने ना स्पीड की अभी से प्रैक्टिस रखो, एट्टी का मत लिखो, एट्टी से ऊपर का लिखो, जो भी लिख रहे हो एट्टी से ऊपर का लिखो। डेली एक Dictation या दो Dictation एट्टी की करो, एक करो, मैं तो ये कह रहा हूँ। उसके अलावा एट्टी फाइव, नाइन्टी, हंड्रेड जो भी आप करना चाह रहे हो, डी वालों के लिए और सी वालों के लिए उससे भी ऊपर का, वो इतने समझदार आप हो, मेरे को बताने की भी जरूरत नहीं है। ये यहाँ तक इस आए हो तो यहाँ कोई पागल तो पहुँचता नहीं है रिटर्न पास करके। और एक जो वर्ड स्किप करने की जो आर्ट है ना, जो वर्ड स्किप करने की जो है वो उसको ढीला मत पड़ने दो, क्योंकि General Matter में वर्ड स्किप करने पड़ते हैं, पड़ते हैं, पड़ते हैं। अगर वर्ड स्किप नहीं करोगे तो वो आपको बहा ले जाएंगे। एक हार्ड वर्ड आएगा, आपके पांच वर्ड खा जाएगा, फिर बैठ के देखोगे सो इस आर्ट के ऊपर फोकस रखो और जिन चीज़ों के आपके बस की नहीं है ना हार्ड वर्ड, उनको भूल जाओ यार, छोड़ो उनको, हार्ड वर्ड भाड़ में गए हार्ड वर्ड। जो चीज़ें आ रही हैं उनके ऊपर फोकस करो ना। कॉमन वर्ड, मैंने कॉमन वर्ड की डिक्टेशन भी डाली है, General Matter की इतनी सारी डाल रहा हूँ अलग अलग टॉपिक के ऊपर, आप उनसे प्रैक्टिस कर सकते हो या कहीं से भी प्रैक्टिस करो, बात अपना ही प्रैक्टिस होनी चाहिए, सीधी बात है भाई, अपने को कोई वो नहीं चाहिए। सो आप देखना अच्छे से फोकस करना, मैंने mistakes कैसे कैलकुलेट होती हैं इसकी वीडियो डाली है, वो जाके आप चेकआउट करना। और आगे की जो प्रॉब्लम्स वगैरह हैं, कैसे वो फॉर्म फिल करना है या और जो भी, वो धीरे धीरे जो भी अपडेट होंगे आपको मिलती रहेंगी, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। और प्रेशर मत लो, प्रेशर लेके खुद का नुकसान करवा लोगे, प्लीज़ फोकस करो हमेशा, एग्ज़ाम तक पूरा फोकस रखो। और सबसे मेन बात मेरे को यही बतानी थी कि आप अपना प्रेशर लेके अपना कुछ ख़राब मत करना। हो रहा है, मैं फिर से कहता हूँ कि स्ट्रेस लेके बहुत बड़ा नुकसान बच्चों का हो भी रहा है। और इसका एक ही तरीका है कि हर प्रॉब्लम को दो में डिवाइड कर लो, जिसका आप कुछ उखाड़ सकते हो उस पर काम करो, उसकी टेंशन भी लो, कॉमन वर्ड की लो ना टेंशन, टेंशन लेनी है। डिक्टेशन कर, मैं एक बात बताता हूँ, देखो मान लो अभी डिक्टेशन शुरुआत होएगी, हम बैठे हैं, माइंड में दो टाइप के बच्चे हैं। एक टाइप का बच्चा क्या सोचेगा, हार्ड वर्ड आएंगे मैं क्या करूंगा, भाई तू कुछ कर ही नहीं सकता, क्या करेगा, क्या करेगा, हार्ड वर्ड आएगा, क्या ऑप्शन क्या है तेरे पास, लिख देगा उसको स्पीड वाले में, नहीं लिख पाएगा, लिख लेगा चल, बट नाइन्टी परसेंट केसेस में हार्ड वर्ड क्या है जी जो तुम्हें नहीं आता। भाई जब लिख ही नहीं पाओगे उसके ऊपर आप कंफ्यूजन ले ही क्यों रहे हो भाई, छोड़ना है। और मैं कहता हूँ ये मेरा चैनल रहा, ये मैं रहा, मैं कहता हूँ पंद्रह से हार्ड वर्ड नहीं आएंगे ज़्यादा। और कोई डिक्टेशन उठा लो और मेरे को वो डिक्टेशन का लिंक भेजो, अगर उसमें पंद्रह बीस वर्ड बोलता हूँ, चलो बीस से अगर ज़्यादा हार्ड वर्ड है ना तो मैं बैठा हूँ यहाँ पे, मेरे को भेजो, मैं गारंटी देता हूँ नहीं होंगे। आपकी जो नैया डुबाएगा वो कॉमन वर्ड है, जो नैया को पार करवाएगा वो भी कॉमन वर्ड है। तो उसी के ऊपर फोकस करो और जैसे ही डिक्टेशन करने बैठो खुद को ये बोलो दिल से कि मैं आज, आप अब जब भी डिक्टेशन करने बैठोगे ना, पहली डिक्टेशन करने बैठोगे, आप अपने दिमाग में ये नाम लेके बैठना कि इस डिक्टेशन में ये जो मैं डिक्टेशन करूंगा, इस डिक्टेशन में मैं एक भी कॉमन वर्ड गलत नहीं करूंगा, ना मैं उसको गलत पढ़ूंगा, ना मैं उसको गलत टाइप करूंगा, ठीक है। देख लेना, इम्प्रूवमेंट देख लेना, जो स्ट्रेस है ना वो भागती दिखेगी। क्या स्ट्रेस यार, इतने दिन से प्रैक्टिस कर रहे हो, क्यों खुद को हल्के में मत लो। पिछली बार ना अनएक्सपेक्टेड हो गया था, बट इस बार अपने को पता है कि हाँ आएगा सामने, ठीक है, सामने से डिक्टेशन के नाम पे शेर आएगा भाई अपने सामने तो, बट हम देख लेंगे उसको, क्या ही देंगे यार। कॉमन वर्ड ठीक करोगे क्या कर लेंगे तुम्हारा, बीस बीस गलतियाँ हो जाएंगी, पंद्रह हो जाएंगी, बट ये जो अपना हाथ है ना और इसे प्रैक्टिस की है, विश्वास रखो ना इसके ऊपर। और ये अगली बार जब भी डिक्टेशन करेंगे ना, मेरे खासकर जो सब्सक्राइबर्स हैं वो डिक्टेशन करेंगे ना, मेरे कहने पे एक लाइन बोलना खुद को, डिक्टेशन शुरू होगी उस टाइम पे, इस डिक्टेशन में मैं एक भी कॉमन वर्ड गलत नहीं होने दूंगा और ना उसको मैं छूटने दूंगा, चाहे मेरे को हार्ड वर्ड सारे के सारे छोड़ने पड़ो, चाहे मेरी तीस वर्ड छोड़ने पड़ो मेरे को, चाहे मेरे को पच्चीस वर्ड छोड़ने पड़ो। भाई सोच के चलो, दस वर्ड का हमेशा सात आठ दस वर्ड, पाँच वर्ड, सात आठ दस वर्ड का टारगेट बना लो। जिनकी अच्छी तैयारी है वो पाँच वर्ड का टारगेट बना लो। हर डिक्टेशन में ये ढूंढो डिक्टेशन करते टाइम कि मेरे को कौन सा छोड़ना है, ऐसे वेट में रहो डिक्टेशन करते टाइम ना, ऐसे इंतजार में रहो बिल्कुल कि आने तो दो हार्ड वर्ड, मैं देखता हूँ हार्ड वर्ड को आएगा, स्किप करो, छोड़ो उसको, स्किप करो, एक साइड नक्की करो उसको। क्या करना है भाई, क्या करना है भाई, हमारे Teacher थे स्टेनो, जहाँ से हम स्टेनो करते थे, वो हमेशा एक एग्जाम्पल देते थे कि स्टेनो जब लिखते टाइम ना, जो अपने चप्पल जूते होते हैं ना, वो रखो हाथ में। जैसे मान लो किसी के साथ लड़ाई हो गई, चप्पल रखो हाथ में। अगर किसी के साथ ये मान लो लड़ाई है एक टाइप से, मान लो किसी के साथ लड़ाई हो गई, अगला हमसे आ गया कमज़ोर, ये इसको रिलेट करो, डिक्टेशन आ गई आसान। अगला आ गया कमज़ोर तो चप्पल से पीट ही डालो उसको वहीं के वहीं अच्छे से, मतलब डिक्टेशन आसान आ रही है, सल्टा डालो पूरी की पूरी, आसान वर्ड आ रहे हैं, बनाते जाओ बनाते जाओ बढ़िया कॉन्फिडेंस के साथ। और जैसे ही कोई हार्ड वर्ड आ रहा है या फिर कोई तगड़ा आदमी हमारे सामने आ रहा है हमसे तगड़ा, उससे तो हम भिड़ेंगे नहीं, सीधी बात है। तो वो जो चप्पल हाथ में है ना, वो हाथ में रखो और चप्पल हाथ में लेके निकल लो वहां से। इसका रिलेट कैसे करोगे, ये नहीं है कि इसका मतलब है जैसे ही कोई हार्ड वर्ड आ रहा है, चप्पल अपने हाथ में है, आसान आएगा पीटेंगे, हार्ड आएगा चप्पल हाथ में लेके निकल लेंगे। जैसे ही हार्ड वर्ड आएगा उसके ऊपर से ही कूद देंगे हम, सीधी बात है। ऊपर से कूद के जो डिक्टेटर होगा उसके आगे जाके बैठ जाएंगे, हाँ भाई अगला वर्ड लेके आ, वर्ड नहीं छूटने देंगे, सीधी बात है भाई। हमारा टारगेट है वर्ड हम नहीं छूटने देने वाले हैं भाई आज तो। सो फोकस रखो, कोई और इश्यू है, कोई भी इश्यू आ रहा है स्ट्रेस से रिलेटेड, टेंशन से रिलेटेड, कुछ भी इश्यू हो भाई, मैं हमेशा कहता हूँ, मैं खुद को देखो Teacher वीचर कुछ नहीं कहता, मैं खुद एग्जाम देने जाने वाला हूँ, बट जो मेरा एक्सपीरियंस है, मैं जितना परेशान हुआ हूँ स्टेनो वाले में या जो भी अलग अलग, सो मेरे को जितनी प्रॉब्लम्स हुई हैं और हुई हैं, मैं उनसे बच्चों को बचाने की ट्राई करता हूँ बस। सो मेरी चीज़ें आपको पसंद आती हो, बात आती हो तो बहुत बढ़िया, और अगर अजीब लगती हो तो आप भाई इसको स्किप कीजिए।
और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, और कोई भी इश्यू हो आप कमेंट करना, मैं उनके रिप्लाई करूँगा। या कोई और है मेरे को ऐसा फील होगा वीडियो बनानी चाहिए, मैं वीडियो भी बनाऊंगा उसके ऊपर भी, टाइम निकाल के हल्की फुल्की छोटी मोटी जो भी, भी मेरे टाइम का भी इशू रहता है, इसलिए मैं कोई देखो मैं वीडियो में आपने नोट भी किया होगा, मैं कभी भी टेक वगैरह कुछ नहीं लेता, ना एडिटिंग होती है, स्टार्टिंग से लास्ट तक सेम एक ही वीडियो बनती है अपनी। तो देखो जो है वो पॉइंट अब लिख रहे सिंपल होता है, पॉइंट लिखे अपना भाई वो याद आ जाए ताकि बताने के लिए, और बता दिया जो भी है, ठीक है। सो, मैंने वीडियोस डाल रखी हैं, General Matter की वीडियोस डाली हैं, सबसे अच्छी मैंने कॉमन वर्ड्स की वीडियोस डाली हैं जो कि डेली mistakes होती हैं, आप उनको जाके एक बार करके देखिए, अच्छा फील होगा, ठीक है। और mistakes कैसे कैलकुलेट होती हैं वो भी डालनी है, और matter कहाँ से करना है वो सब भी थोड़ा डाला हुआ है जितना मेरे से हुआ है। सो आप चेकआउट कर सकते हो उनको, और अच्छे से अपना तैयारी कीजिए लग के, और टेंशन नहीं लेनी है। जिसकी तैयारी है ना फोड़ देगा वो, मैं कहता हूँ नहीं आएगा हार्ड matter, और स्ट्रेस लेके नहीं जाना है एग्ज़ाम में। So best of luck guys, और अच्छे से तैयारी कीजिए और अपना हंड्रेड परसेंट देना है। बचे हैं तीन चार दिन, इसमें ये नहीं है कि लास्ट में जाके अपना बैक गियर डाल लो पीछे, ना ना, अब तो बस पूरा पंजा दबा दो, गाड़ी भगा दो जितनी भागती है, फुल फुल अपना पूरा जितना पेट्रोल है ना खुद के अंदर सारा फूक डालो। अब दो दिन के अंदर ये हो जाना चाहिए, skill test वाले दिन तक तो बिल्कुल ख़त्म कर दो, अपनी एनर्जी ख़त्म कर दो, फुल टोटल अपना जोर लगा दो। Dictation रीड करो डेली अच्छे से, फिर कहता हूँ Dictation रीड करो। सो दोस्तों अपना अच्छे से तैयारी करो एंड गुड लक। कोई भी इश्यू हो कमेंट करना, इधर ही बैठा हूँ।